My lovely students, तो नेक्स्ट हम करते हैं case two of the Raoult's law. पहले हमने करा था केस वन और हमने उसका ग्राफ भी समझ लिया था। अब केस टू में क्या करना है, केस टू में ऐसा सॉल्यूशन बनाना है जिसमें कि नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट होगा एक तो, बट आपका वॉलेटाइल सॉल्वेंट होगा, ठीक है। नॉन वॉलेटाइल एंड वॉलेटाइल से क्या समझते हो आप? नॉन वॉलेटाइल वो होता है जो कि वेपर्स में कन्वर्ट नहीं हो सकता, ठीक है। वॉलेटाइल वो होता है जो कि ईजिली vapour में कन्वर्ट हो जाता है, उसके ईजिली vapour बन सकते हैं, ओके। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट इसीलिए है because इसमें इंट्रोड्यूस होता है आपका relative lowering of vapour pressure, that is R L V P, ठीक है। इसी से आप relative lowering of vapour pressure देखोगे। तो इसको समझने के लिए मैं इसका बना देती हूँ यहाँ पे किस तरह से हो रहा है, ठीक है। सबसे पहले हमने यहाँ पर बीकर बना दिया, उसके ऊपर हमने एक हुड लगा दिया, ओके। उसके ऊपर हमने एक हुड लगा दिया सो that जो वेपर्स बन भी रहे हैं वो बाहर ना जाए, ठीक है। और दूसरा क्या कर दिया, दूसरा भी हमने इसी तरह से एक बीकर बना दिया और उसके ऊपर हमने एक हुड लगा दिया सो that यहाँ से वेपर्स बाहर आपके ना जाए, ठीक है। वेपर्स को बाहर नहीं जाना है, वेपर्स की ही स्टडी करनी है आपने। तो ये क्या है, ये है आपका when the there is the pure solvent, ठीक है, प्योर सॉल्वेंट है आपके पास। दूसरा क्या है, दूसरा है सॉल्यूशन, दूसरा लिया है आपने सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन में क्या है आपके पास, सॉल्यूशन में है आपके पास सॉल्वेंट, ठीक है, सॉल्वेंट है और प्लस आपका सॉल्यूट है, सॉल्यूट है, और जो सॉल्यूट है आपका वो क्या है, नॉन वॉलेटाइल। नॉन वॉलेटाइल सबसे इम्पॉर्टेंट यही चीज़ है कि सॉल्यूट जो है आपका वो आपका नॉन वॉलेटाइल है और इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला है। एंड प्योर जो सॉल्वेंट है वो आपका क्या है, वो है वॉलेटाइल, ठीक है, वॉलेटाइल। प्योर सॉल्वेंट का क्या मतलब है कि कोई भी सॉल्यूट इसके साथ नहीं है, कोई भी अदर स्पीशीज़ इसके साथ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मज़े से क्या पड़ा हुआ है, मज़े से आपका सॉल्वेंट ही पड़ा हुआ है सॉल्यूशन में, ठीक है। सॉल्वेंट है तो क्या होगा, जो सरफेस, सरफेस मतलब जो सबसे ऊपर वाली लेयर होगी उसमें क्या होगा, ऑब्वियसली उसमें इसके मॉलिक्यूल्स तो हो गए, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स। अब ये क्या करेगा, because it is a volatile, हमने कहा है it is a volatile solvent, तो अब क्या होगा कि इसके यहाँ से जो लिक्विड स्टेट थी उससे इवेपोरेट होके यहाँ पर इसके वेपर्स बन जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर इसके वेपर्स बन जाएंगे ईजीली। और इन वेपर्स को अगर हम डिनोट करना चाहें, हम डिनोट कैसे करेंगे, पी ए से, ठीक है। सपोज इसको पी ए नॉट से डिनोट करते हैं, जो ये वेपर्स बन रहे हैं इन द प्योर स्टेट। और आपको पता है जो प्योर एंड स्टैंडर्ड स्टेट होती है उसके लिए नॉट आप लिखते हो, ठीक है ना। ऑन द अदर हैंड जो आपका सॉल्यूशन है उसमें क्या है, अब दो, दो चीज़ें आ गई, सॉल्वेंट भी है, सॉल्वेंट भी है आपका, ठीक है, सॉल्वेंट भी है और आपका सॉल्यूट भी है। सॉल्यूट को मैं रेड से दिखा देती हूँ, ठीक है, सॉल्यूट भी है। अब क्या होगा, जो सरफेस होगा आपका, जो सरफेस मतलब ऊपर वाली लेयर होगी, उसमें मॉलिक्यूल्स आप सॉल्वेंट के भी हो गए एंड साथ में सॉल्यूट के भी मॉलिक्यूल्स ने घेरा होगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आपके सॉल्वेंट के ही मॉलिक्यूल्स है, अब यहाँ पे दोनों तरह के मॉलिक्यूल सरफेस पे हो गए। अब हमें ये दिक्कत आ रही है, हमने तो करना था इसको वेपर्स इसके देखने थे एंड यहाँ पर सॉल्यूट आपका क्या है, यहाँ पर सॉल्यूट आपका क्या है, नॉन वॉलेटाइल है, जो कि वेपर्स देगा ही नहीं, तो ये तो बिल्कुल वेपर्स देंगे ही नहीं। अब जो वेपर्स बनेंगे वो किसके बनेंगे, वो बनेंगे सॉल्वेंट के आपके। तो सॉल्वेंट vapour देगा तो आपके वेपर्स कितने बनेंगे, आपके वेपर्स बनेंगे तो बनेंगे इसमें, but as compare to its pure form वो कम बनेंगे। अब क्यों हो गया कम, क्योंकि जो सरफेस पे है वो सॉल्वेंट जो मॉलिक्यूल्स है उन्होंने भी अपनी जगह बना के रखी है, जो कि ज़्यादा वेपर्स को नहीं बनने देंगे, ठीक है। क्योंकि पहले ये vapour बनेगा तभी तो नीचे वाला ऊपर आएगा। अब ये जो ऊपर पड़े हुए हैं वो यहीं के यहीं रहेंगे ना, ये खुद वेपर्स बनाएंगे, ठीक है। तो अब ये जो वेपर्स बन रहे हैं ये किसकी वजह से बन रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट की वजह से बन रहे हैं, सॉल्यूट का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। इंस्टेड सॉल्यूट क्या कर रहा है, उनको ज़्यादा vapour बनने से रोक रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो vapour Pressure होगा, यहाँ पर जो प्रेशर होगा वेपर्स का जो बने होंगे वो क्या होगा, है तो ए के ही, सपोज ए आपने सॉल्वेंट मान लिया, बी आपने सॉल्यूट मान लिया, ठीक है। ए मैं लिख रही हूँ, A is for the solvent. तो यहाँ पे प्रेशर ऑफ ए होगा, बट हम नॉट नहीं लिखेंगे क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि पी ए नॉट से वैल्यू डिफरेंट होगी, इंस्टेड क्या होगा, कम होगी वैल्यू, क्योंकि सॉल्वेंट आने से आपकी लोअरिंग हो रही है vapour Pressure में। तो यही इस कंसेप्ट हमने पढ़ना है, relative lowering of vapour pressure. कि रिलेटिव क्यों कहा, रिलेटिव इसलिए कहा क्योंकि related to, relative to with respect to किसके बात कर रहे हो आप, प्योर के विद रिस्पेक्ट टू बात कर रहे हो, इसीलिए relative lowering of vapour pressure कि इसकी लोअरिंग ऑफ vapour Pressure हो रही है जबकि जब सॉल्वेंट किसी सॉल्यूशन में जाता है, ठीक है, तो उसका हमेशा ही vapour Pressure जो क्या है वो लोअर हो जाता है। और वैसे भी आपने पढ़ा है, पता होना चाहिए, वैसे भी ऑलवेज हमेशा याद रखना कि जो प्योर का होता है, प्योर का होता है vapour Pressure वो हमेशा ज़्यादा होता है than that of the solution का vapour Pressure, ठीक है। और आपको ये पता है ऐसा क्यों होता है, क्योंकि वहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स है वो कम हो जाते हैं सॉल्यूशन में जाने पर, ठीक है। तो यहाँ पर तो ये बात हुई। और सिंस हमने अब कर लेते हैं सॉल्यूट की बात, ठीक है, सॉल्यूट की बात कर लेते हैं। अब सॉल्यूट क्या है, सॉल्यूट है आपका नॉन वॉलेटाइल, ठीक है। नॉन वॉलेटाइल मतलब बिल्कुल भी एक भी आपका इसमें vapour नहीं बनेगा। अगर हमने ए माना था सॉल्वेंट को, बी माना था सॉल्यूट को, तो बताओ अब पीबी क्या होगा। पीबी मतलब pressure caused by the solute.
पी बी क्या होगा, पी बी आपका ज़ीरो हो जाएगा, मतलब अगर इसकी प्योर स्टेट भी देखें वो भी ज़ीरो हो जाएगी, और जो इसकी सॉल्यूशन में अगर कोई प्रेशर बनना भी था वो भी इसका ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि नॉन वॉलेटाइल है। ठीक है, यहाँ तक तो बात समझ आ गई। अब बात करते हैं कि जिसके जिसके वेपर्स बन रहे हैं उसमें आपने रॉल्स रॉल्ट्स लॉ लगाना, और आपको पता है रॉल्ट्स लॉ लगाने के लिए at least one component should be volatile in nature. ठीक है, रॉल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, ऑन किस पे लगाओगे, ऑन the solvent पे लगाओगे। सॉल्वेंट पे लगाया रॉल्ट्स लॉ, तो रॉल्ट्स लॉ क्या कहता है कि जो प्रेशर होता है P A in the solution is directly proportional to the X A. X A तो मैं लिख लेती हूँ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटा के वो क्या आ जाता है, कांस्टेंट पी ए नॉट, उसका जो प्योर स्टेट में प्रेशर होगा into psi of A, okay, psi of A, mole fraction of the A, okay. अब हमने क्या निकालना है, हमने निकालना है, देखो relative lowering of vapour pressure निकालनी है तो सबसे पहले हम निकालते हैं डिफरेंस, स्टेप बाय स्टेप जाएंगे ना। रिलेटिव निकालना है तो सबसे पहले डिफरेंस निकालो। अब आप क्या लिखोगे, difference in difference in difference in VP, in vapour pressure, in vapour pressure क्या होगा, ठीक है, प्रेशर। और यहाँ से आपने ये क्या सीख लिया है कि ऑलवेज ये तो होता है कि प्योर का vapour Pressure ज़्यादा होता है सॉल्यूशन से, एंड प्योर यहाँ पे क्या है, प्योर है यहाँ पे पी ए नॉट. तो आपने क्या देखा कि जो पी ए नॉट है उसका हमेशा ज़्यादा है पी ए से, हमेशा ही ये केस रहेगा क्योंकि प्योर में हमेशा ज़्यादा होता है vapour Pressure. अब डिफरेंस इन vapour Pressure की वो कितना डिफरेंस आ रहा है, बड़ा तो है ये पी ए नॉट, अब इन दोनों में कितना डिफरेंस आ रहा है वो डिनोट करते हैं डेल्टा से। और आपको पता होगा डेल्टा डिनोट होता है, डेल्टा किसको रिप्रेजेंट करता है, डिफरेंस को। डेल्टा पी क्या हो जाएगा, डिफरेंस कैसे लेते हो, बड़ा माइनस छोटा, तो बड़ा क्या है इसमें P A naught minus P A, ठीक है, सॉल्वेंट प्योर फॉर्म में माइनस सॉल्यूशन में। Now delta P कितना हो जाएगा, पी ए नॉट, अब क्या है जो पी ए की वैल्यू है वो यहाँ पर पुट कर दो, ठीक है, जो रॉल्ट्स लॉ से आपने निकाली थी, P A naught psi of A, okay. अब आपको पता है जो साई ऑफ ए होता है उसको आप कैसे लिख सकते हो, one minus psi of B भी लिख सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपको क्या है, आपने सॉल्यूट में, अब सॉल्वेंट की तो बहुत बातें होगी, अब कहीं सॉल्यूट भी तो आए ना हमें, क्योंकि सॉल्यूट का बहुत फ़र्क है। आपने देखा सॉल्यूट कैसे उसके vapour Pressure को कम कर रहा है, तो हमने यहाँ पे जो सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन है उसमें कन्वर्ट करना है, तो हम करते हैं convert equals to P A naught minus of P A naught, okay, and instead of X A हम क्या लिखेंगे, one minus psi of B, okay. Now अब ये क्या हो जाएगा, इससे यहाँ पर बस क्या हुआ, पी ए निकल गया बाहर, वन माइनस, अब ये वन हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एक्स ऑफ बी, ठीक है, minus one one cancel out हो जाएंगे, Delta P equals to P A naught, ठीक है, पी ए नॉट. अब ये क्या हो जाएगा, ये ये कैंसिल हो गया, अब यहाँ पे बचा साई ऑफ बी। वैसे ये थोड़ा लेंदी हो गया, आप अगेन इसमें क्या कर सकते थे कि यहाँ से पी ए नॉट कॉमन निकाल सकते थे एंड वन माइनस एक्स से आपका एक्स भी आ जाना था, यही निकलना था आपके पास, ठीक है। सो एनीवे आपके पास क्या हुआ, delta P equals to P A naught और साई ऑफ बी। अब क्या करोगे, क्योंकि रिलेटिव पूछा है तो आप इस चीज़ को नीचे ले जाओगे, ठीक है, delta P upon P A naught, ठीक है, equals to psi of B. Now this thing is the relative lowering of vapour pressure, और उसको मैं खोल के लिख लेती हूँ क्योंकि डेल्टा पी क्या था आपका, P A naught minus P A था, okay. Now divided by P A naught, P A naught equals to psi of B, okay. तो ये क्या हो गया आपका, जो ये वाली चीज़ है, this thing, this thing is the relative lowering of vapour pressure, relative lowering of vapour pressure मैंने शॉर्ट में लिख लिया। रिलेटिव देखो, रिलेटिव क्या होती है, किसी के विद रिस्पेक्ट टू, ठीक है, किसी के विद रिस्पेक्ट टू। अब ये जो डिफरेंस है, बो, बोल क्या रहे हैं, जो ये डिफरेंस है, डिफरेंस किसके विद रिस्पेक्ट टू, जो डिवाइडेड में है, मतलब प्योर जो स्टेट है, प्योर सॉल्वेंट है, उसके विद रिस्पेक्ट टू हमने देखना है कितना vapour Pressure में लोअरिंग हो रही है। तो ये हुआ आपका relative lowering of vapour pressure का एक्सप्रेशन, जो कि डिपेंड करता है किस पे। अब ये क्या हो गया, जो डिपेंड करता है mole fraction of the solute. हमेशा याद रखना relative lowering of vapour pressure जो होती है वो किसकी वजह से होती है, depends upon the amount of, depends upon, depends upon, upon amount of, amount of non volatile, non volatile, ठीक है, नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या है, अमाउंट है, क्योंकि मोल फ्रैक्शन क्या होता है, एक अमाउंट होता है, ठीक है। अब क्या है, जो relative lowering of vapour pressure हो रही है, मतलब जो vapour Pressure की वैल्यू में कमी आई वो हमेशा किसकी वजह से होगी, जो जितना अमाउंट ऑफ आपका नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट प्रेजेंट होगा। क्योंकि आप यहाँ पर देख लो कि यहाँ पर कितना, अगर जितना ज़्यादा आपका नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट होगा उतना ही कम आपकी क्या होगी प्रेशर, यहाँ पे वेपर्स बनेंगे और vapour Pressure भी आपका उतना ही कम हो जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे भी इसका ग्राफ अगर प्लॉट करूँ, अगर हमें ग्राफ प्लॉट करना हुआ यहाँ पर, तो किसका करोगे, यहाँ पर जो है सॉल्यूट तो आपका ज़ीरो है, क्योंकि सॉल्यूट का जो प्रेशर है वो तो ज़ीरो है। अगर मैं यहाँ पर प्रेशर ले लूँ, यहाँ पर हमने जैसे लास्ट में करा था, यहाँ पर मैं मोल फ्रैक्शन ले लूँ, तो आप देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पर वैल्यूज पुट करो एट, अगर यहाँ पर फिर से वैल्यू पुट करो P A equals to P A naught और साई ऑफ ए में, ओके। अगर आप एट X A psi A equals to zero करते हो, साई ए इक्वल्स टू वन करते हो, तो वैल्यूज़ क्या आएगी, पी ए की वैल्यू तो ज़ीरो हो जाएगी इस केस में, पी ए की वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी, पी ए नॉट हो जाएगी। अब आपके पास पॉइंट्स आ गए, पॉइंट्स को आप प्लॉट कर दो ज़ीरो, तो यहाँ पर आपके ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट यहाँ पर हो गए एंड वन साई की वैल्यू वन एंड प्रेशर की वैल्यू पी ए नॉट जो है वो कहाँ होगा, देखो आपको पता है साई अगर ज़ीरो यहाँ पर है तो मैक्सिमम वैल्यू उसकी साई ए की इक्वल्स टू वन यहाँ पर होगी। ओके, एक ये पॉइंट हो गया। और यहाँ पर प्रेशर की वैल्यू सपोज यहाँ पर आपका पी ए नॉट है तो वो दोनों कहाँ जाके मिलेंगे, वो आपको पॉइंट आपको यहाँ जाके मिलेगा। ठीक है, तो आपके पास ये जो, जो ग्राफ होगा वो इस तरह से कुछ होगा। ये है case two, case two of the Raoult's law का ग्राफ, जिसमें कि आपका नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट लिया है एंड वॉलेटाइल सॉल्वेंट है। उस केस में आपका जो ग्राफ बनता है वो कुछ इस तरह से बनता है, where this point is the P A, कौन सा हो जाएगा ये पी ए नॉट हो जाएगा। ओके, तो आपने एक और चीज़ बहुत ध्यान से याद रखनी है, इसमें एक और चीज़ है आपके पास, नोट करके लिख लो कि देखो अगर हमें तो ये पता है कि relative lowering of vapour pressure हमारे पास ये आ गई और वो डिपेंड करती है amount of the non volatile solute. अब ये क्या होगा, ये नेचर पे डिपेंड नहीं करेगी कि आपने सॉल्यूट कौन सा लिया है। हाँ, ये तो होना चाहिए कि नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट होना चाहिए। मान लो दो नॉन वॉलेटाइल आपने सॉल्यूट लिए, अब ये, ये नहीं देखेगी कि इसका नेचर कैसा है दूसरे का नेचर कौन सा है। सपोज़ आपने, सपोज़ आपने सुक्रोज़ लिया वन मोल और वन मोल आपने यूरिया लिया, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख रही हूँ सपोज़ आपने वन मोल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अगर आपने वन मोल यूरिया लिया और आपने वन मोल ही आपने सुक्रोज़ लिया, ठीक है, सुक्रोज़ आपने ले लिया, दोनों ही क्या है, दोनों ही आपके नॉन वॉलेटाइल है, ठीक है, नॉन वॉलेटाइल है। तो ये दोनों क्या करेंगे, दोनों के अगर अमाउंट सेम है, because one mole one mole amount same है, तो दोनों क्या करेंगे, दोनों सेम लोअरिंग देंगे, ठीक है, दोनों क्या होगा, same same lowering of lowering of vapour pressure, ठीक है, same lowering of vapour pressure देंगे क्योंकि दोनों नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट है और सिर्फ डिपेंड क्या करता है, सिर्फ अमाउंट पे डिपेंड करता है, बेशक चाहे वो यूरिया हो चाहे सुक्रोज आप लो। तो यहाँ पर ये देखने वाली चीज़ें मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ कि relative lowering of vapour pressure, relative, और साथ में नोट्स बनाते जाओ, relative lowering, relative lowering of vapour pressure, ठीक है, vapour Pressure depends upon, ठीक है, depends upon the quantity of, quantity, quantity of solute, सिर्फ क्वांटिटी पे डिपेंड करेगा, ठीक है, सॉल्यूट, सॉल्यूट भी मतलब नॉन वॉलेटाइल तो होना ही चाहिए, not on the, not on the nature of, not on the nature of Non volatile solute, non volatile solute कि नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट होना चाहिए। इसके अलावा सिर्फ और सिर्फ आप अमाउंट देखोगे, बाकी कुछ नहीं देखोगे। ये सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे नोट था, ठीक है। ये वाला सबसे इम्पोर्टेंट नोट है कि आपका नेचर पे डिपेंड नहीं करता है, सिर्फ अमाउंट पे डिपेंड करता है और दूसरा नॉन वॉलेटाइल होना चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट था, यहाँ से क्वेश्चन भी बन जाता है। So thank you so much. Comment करके मुझे बताओ कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। Thank you so much.